नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। जी आप बने रहिएगा हमारे ब्लॉग वीडियो के अंत तक। आज मैं लेकर के आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक और न्यू ब्लॉग वीडियो। जी हाँ, यहाँ पे आज हम लोग सैर करने वाले हैं माघ मेले की। माघ मेले की, जी हाँ, प्रयागराज माघ मेले की आज हम लोग सैर करेंगे। यहाँ पे पहले हम लोग चलेंगे गंगा घाट पे, वहाँ पे स्नान करेंगे और पूजा करेंगे, फिर आप लोगों को मैं मेले का सैर कराऊंगी। देख सकते हैं अभी हम लोग चल रहे हैं गंगा घाट की तरफ और भोर के समय लाइट वगैरह ये देख सकते हैं रात में, और गंगा घाट के खूबसूरती और मेला, इतनी दूरी में मेला है दिख रहा है। अभी हम लोग मेले में नहीं जाने वाले हैं, अभी हम लोग सीधे स्नान करेंगे, पूजा करेंगे। तो चलिए हम लोग गंगा घाट पे चलते हैं, वहाँ पे नहाना है, स्नान करना है, पूजा करना है और मंदिर वगैरह पहले घूमना है। तो यहाँ पे हम लोग आ गए हैं गंगा घाट पे। तो चलिए हम स्नान करते हैं और आप लोग यहाँ पे एंजॉय करिए। देख सकते हैं यहाँ की खूबसूरती। तो यहाँ की खूबसूरती के बारे में शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता, यहाँ की शांति के बारे में और शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। और ये जो चिड़िया देख रहे हैं आप लोग ना, ये चिड़िया आती हैं यहाँ पे सर्दियों के दिनों में। जी ज़्यादातर ये सर्दियों के दिनों में ज़्यादा रहती हैं, धीरे धीरे गर्मियाँ होने लगती हैं तो ये लोग कम हो जाती हैं चिड़िया। तो यहाँ पे हम लोगों ने गंगा स्नान किया और पूजा किया और मंदिर में घूमे। और यहाँ पे एक मंदिर है तो वो आ, हर फ्लोर में ना अलग अलग भगवान जी हैं और वहाँ पे, लेकिन मंदिर के अंदर का पिक नहीं ले सकते तो इसलिए हम लोगों ने नहीं लिया, मैं नहीं ले पाई। और रिकॉर्डिंग वगैरह नहीं करना है, मना है वहाँ पे। अब हम लोगों ने डिसाइड किया कि शाम के समय हम लोग मंदिर के बाद, घूमने के बाद, स्नान करने के बाद शाम के समय हम लोग मेले में जाएंगे, क्योंकि मेले में शाम के समय लाइट वगैरह से और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए अब हम लोग आपके मेले में लेके चलते हैं, आप लोगों को मेले का सैर कराते हैं। तो धीरे धीरे हम लोग बढ़ रहे हैं मेले में, और मेले में हमने झूला था बड़े वाले झूले पर। जी पहली बार मैंने झूला झूला, वो भी बड़े वाले झूले पे, सबके जिद के कारण सोचा चलो एक बार झूल लेते हैं। तो आ गए हैं हम लोग मेले में। दिखाती हूँ मैंने आ, सबसे बड़े वाले, जी यही झूले की मैं बात कर रही थी, सबसे बड़े वाले झूले पे मैंने झूला झूला, लेकिन बहुत डर लग रहा था। मैं कहूँगी कि छोटे बच्चों को नहीं बैठाएं इस झूले पर, और दोबारा कोई पूछेगा हमसे कि इस झूले पर या बोलेगा बैठने के लिए तो मैं नहीं बैठूंगी, बहुत डर लग रहा था। तो ये देख सकते हैं अलग-अलग यहाँ पे झूले लगे हुए हैं, अपनी खूबसूरती बयां कर रहे हैं, देख सकते हैं मेले की। अभी हम लोग आगे और देखेंगे, और यहाँ पे बच्चों के लिए भी एंजॉय करने के लिए झूले बने थे, वो भी बच्चे भी झूले का एंजॉय कर रहे थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो हम लोग ना अभी ये दिखाएंगे यहाँ पे, ये देखिए ये टहल रहे हैं मेले में, मेले में ना ये भी इंजॉय कर रहे हैं रंग बिरंगे कपड़ों के साथ। इनको ऊँट कहते हैं ना शायद, इनको ऊँट ही, हाँ जी हाँ ये ऊँट ही तो है। तो ये देखिए बच्चे यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं, बाकी झूला खाली है, एक दो बच्चे बैठे हैं।
तो यहाँ पे अभी हम लोग चलते हैं, सैर करते हैं, कुछ सामान लेते हैं, ख़रीदते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा मेले में ना अच्छी चीज़ें भी मिल जाती हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं, कोई कहता है नहीं मेले में नहीं लेना चाहिए, लेकिन मैं कहूँगी कि अगर आप लोग ध्यान से लेते हो, मेले में चीज़ें देख करके लेते हो तो मेले की भी चीज़ें अच्छी होती हैं। तो दस रुपये, बीस रुपये, अस्सी रुपये करके यहाँ पे सस्ती चीज़ें भी मिल जाती हैं। चूड़ियाँ वगैरह, कड़े वगैरह अगर आप लोग देखते हो, कान की इयरिंग तो हमने थोड़ा सा लिया था कान की इयरिंग वगैरह, और जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वही चीज़ें मैंने ली थी, ज़्यादा नहीं लिया था। और यहाँ पे ये देख सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें लगी हुई हैं बच्चों के लिए। देखिए झूला और मेले का एंजॉय करिए आप लोग हमारे साथ घूमिए। तो यहाँ पे अब हम लोग गंगा घाट पे गए थे, देख सकते हैं गंगा घाट की खूबसूरती, यहाँ के बारे में मैं नहीं बयां कर सकती। तो यहाँ पे हम लोग मेला घूम लिया, ठीक है। तो अब हम लोग चलेंगे घर अपने। तो ये मेला रहता है और अभी एक तारीख तक रहेगा, शिवरात्रि तक रहेगा ये एक तारीख तक। तो आना चाहें तो आप आ सकते हैं, अगर आप प्रयागराज के आसपास रहते हैं तो आ सकते हैं। यहाँ पे इस मेले की खूबसूरती का एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं गंगा घाट पे जो चिड़िया आती हैं, मैंने बताया कि ये चिड़िया सिर्फ सर्दियों में आती हैं, गर्मियों में ये नहीं आती हैं। ज़्यादातर सर्दियों में बहुत ज़्यादा रहती हैं। देखिए धीरे धीरे एक कम हो गई हैं, बहुत कम दिख रही हैं। तो यहाँ पे आप लोग आएँ तो नाव पे घूमना चाहें तो नाव पे भी बैठ सकते हैं। हम लोग बैठे थे वैसे नाव पे भी बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत ज़्यादा हम लोगों ने एंजॉय किया मेले का। ये देख सकते हैं ये चिड़िया जब ज़्यादा होती है तो इस तरह से बहुत सारी रहती हैं। तो यहाँ पे पिक वगैरह हमने डाला है अभी आगे भी। तो मैं किस मंदिर की बात, ये देख सकते हैं चिड़िया, तो मैं किस मंदिर की बात कर रही थी कि जिस मंदिर में और यहाँ पे आ, पिक नहीं लिया देने जाता, तो मैं हम लोगों ने नहीं लिया। ये भी टहल रहे हैं, बहुत खूबसूरत, इस पे आप बैठ भी सकते हो। तो ये देख सकते हैं मेला का झूला, अगर ये देख सकते हैं अलग अलग झूले। तो यही सब चीज़ें मेले में जो होती हैं वही सब चीज़ें था, एंजॉय किया हम लोगों ने, हमें अच्छा लगा यहाँ पे आकर के और सबसे ज़्यादा स्नान करके और पूजा करके। तो यहाँ पे इसी मंदिर के बारे में मैं बात कर रही थी कि अंदर की पिक मैं नहीं ले पाई और क्योंकि मना था, लेकिन बहुत अच्छा है, इस मंदिर में आएँ तो ज़रूर जाएँ। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे रेसिपी, ब्यूटी टिप और ब्लॉग वीडियो के साथ बने रहिएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में बताइएगा वीडियो कैसी लगी। Thank you.